नमस्कार, आज तक AI के राशिफर स्पेशल शो में आपका स्वागत है। आज यानि शुक्रवार को कैसा रहेगा आपका दिन, किस राशी वालों की खुलेगी किसमत और किनही रहना होगा सतर। आज के शो में इन सभी बातों पर चर्चा करेंगे। साथ ही ये भी बताएंगे कि आज आपके लिए कौन सा अंक और रंग शुब है। तो आएए शुरू करते हैं आज का कार्यक्रम। सबसे पहले मेश राशी की बात करते हैं। मेश राशी वालों को आज नई उपलब्धिया मिलेंगी और आप अधिकारियों से मुलाकात करेंगे। आज आपको परिवार वालों का साथ मिलेगा। इस राशी वाले लोग आज परीक्षा और प्रतिसपर्धा में अच्छा प्रदर्शन करेंगे। शुप फल पाने के लिए आज आप देवी मा दुर्गा जी की पूजा करें। छे और नौ अंकाप के लिए लखी रहेंगे। लाल रंग आपके लिए शुप हो सकता है। अब चलते हैं व्रिश राशी की तरफ। आज व्रिश राशी वालों के पद प्रतिष्ठा में व्रिद्धी होगी और आपका आत्म विश्वास भी उचा रहेगा। इस राशी वाले लोग आज सभी का भरोसा जीतेंगे। आज आपके रिष्टों में भी मजबूती आएगी। शुब फल पाने के लिए आज आप देवी मा दुर्गा को श्रिंगार की वस्तुए चड़ाएं। दो, चार और छे नंबर आपके लिए शुब रहेंगे। रोयल ग्लू कलर आपके लिए लखी हो सकता है। व्रिश के बाद बारी है मिथुन राशी की। मिथुन राशी वाले आज सकारात्मक परिस्तितियों का लाब उठाएंगे। आज आप लंबी दूरी की यात्रा कर सकते हैं। इस राशी वाले लोगों का आर्थिक पक्ष बहतर रहेगा और आप कर्या पर फोकस बढ़ाएंगे। दो, चार और पांच अंक आपके लिए लखी रहेंगे। नीला रंग आपके लिए शुप होगा। अब कर्क राशी की चर्चा करेंगे। कर्क राशी वाले आज सभी नीती नियमों का पालन करेंगे। आपके लिए सला है कि आप अपरिचित लोगों से दूर रहें और भावुकता पर नियंत्रन बढ़ाएं। इस राशी वाले लोगों को आज दोस्तों से मदद मिलेगी। दो, चार और छे नंबर आपके लिए शुप रहेंगे। पिंक कलर आपके लिए लखी हो सकता है। करक के बाद नंबर है सिंग राशी का। आज सिंग राशी वालों के संबंधू में मजबूती आएगी और आप जरूरी कारियों पर जोर देंगे। इस राशी वाले लोगों के दामपत्य जीवन में भी खुश हाली आएगी। आज आपकी परिवार वालों से करीबी बढ़ेगी। एक, दो और चार अंक आपके लिए लखी रहेंगे। लाल रंग आपके लिए शुप होगा। अब कन्या राशी की चर्चा करेंगे। कन्या राशी वालों को आज अपनों का साथ मिलेगा। आज आपके घर परिवार में खुशी का माहौल रहेगा और धन संपत्ती में भी वृद्धी होगी। इस राशी वाले लोगों को आज आकर्शक प्रस्ताव मिलेंगे। आज आपके घर में महमान आ सकते हैं। दो, पांच और छे नंबर आपके लिए शुप रहेंगे। नीला रंग आपके लिए लखी होगा। कन्या के बाद तुला राशी की बात करेंगे। तुला राशी वाले आज करीबियों और परिवार वालों से सलाह लेंगे। आज परिस्थितिया आपके पक्ष में रहेंगी और आप वानजी क्विश्यों में रुची दिखाएंगे। इस राशी वाले लोग आज भावनात्मक रूप से मजबूत रहेंगे। आज आपके पद में भी वृद्धी हो सकती है। दो, चार और छे अंकाप के लिए लखी रहेंगे। गुलाबी रंग आपके लिए शुब हो सकता है। तुला के बाद बढ़ते हैं व्रिश्चिक राशी की ओर। गृष्चिक राशी वाले आज खर्च और निवेश पर नियंत्रन बढ़ाएं। आज आपका व्यक्तित्व प्रभावशाली रहेगा और आप आर्थिक मामलों में व्यस्त रहेंगे। इस राशी वाले लोगों को आज रिश्टिदारों से मदद मिलेगी। आज आप स्मार्ट वरकिंग की नीती अपनाएंगे। दो, तीन, छे और नौ नंबर आपके लिए शुब रहेंगे। रेड कलर आपके लिए लखी होगा। अब नंबर है धनू राशी का। धनू राशी वाले लोगों के प्रेम संबंधों में सुधार होगा। अब बारी है मकर राशी की। मकर राशी वालों को आज व्यापार में लाव मिलेगा। आज आपकी करीबियों से मुलाकात होगी और आप परिवार वालों से मन की बात कहेंगे। इस राशी वाले लोगों के कला कौशल को बल मिलेगा। आज आपकी सेहत भी अच्छी रहेगी। दो, चार, छे और आठ नंबर आपके लिए शुब रहेंगे। लाल चंदन जैसा रंग आपके लिए लखी होगा। मकर राशी के बाद चलते हैं कुम राशी की तरफ। आज कुम राशी वाले धार्मिक और आध्यात्मिक कारियों से जुडेंगे। आज आपकी आस्था में वृद्धी होगी और आपके जीवन से सभी रुकावटे दूर होंगी। इस राशी वाले लोगों को आज कोई शुब सूचना मिल सकती है। आज आपकी शारीरिक समस्याई भी कम होंगी। दो, चार, छे और आथ हनक आपके लिए लगी रहेंगे। भूरा रंग आपके लिए शुब हो सकता है। आखिर में मीन राशी की चर्चा करेंगे। मीन राशी वाले आर्थिक मामलों में बहतर रहेंगे। आज आप शोच से जुड़े कारियों में रुची लेंगे और सभी नीती नियमों का पालन करेंगे। इस राशी वाले लोगों के लिए सला है कि आप लापरवाही से बचें। दो, तीन, छे और नौ नमबर आपके लिए शुब रहेंगे। सनरा इस कलर आपके लिए लखी होगा। आज के एपिसोड में सिर्फ इतना ही, हम आप से फिर मिलेंगे और अलग-अलग राशीयों के बारे में विस्तार से चर्चा करेंगे। तब तक आप बने रहें आज तक AI के साथ, आपका दिन शुप हो।